कि मेरे प्यारे देश वास्यों नमस्कार कोरोना के खिलाप लड़ाई में जन्नता कर्फियू से लेकर आज तक हम सभी भारतवास्यों ने बहुत लंबा सफर ताय किया है समय के साथ आर्थिक गतिविद्यों में भी दीरे धीरे तेजी नजर आ रही है हम में से अधिकाउस लोग अपनी जिम्मेदारियों को निभाने के लिए फिर से जीवन को गति देने के लिए रोज गरों से बाहर निकल रहे हैं त्योहारों के इस मौसम में बाजारों में भी रोनक धीरे धीरे लोट रही है लेकिन हमें ये भूलना नहीं है कि लॉकडाउन भले चला गया हो वाइरस नहीं गया है बीते साथ आठ महिनों में प्रतेग भारतिये के प्रयास से भारत आज जिस सम्बली हुई स्थिति में है हमें उसे बिगडने नहीं देना है और अधिक सुधार करना है आज देश में रिकवरी रेट अच्छी है फेटालिटी रेट कम है भारत में जहां प्रती दस लाग जन संक्या पर करीब साड़े पाँच हजार लोगों को कोरोना हुआ है वहीं अमेरिका और ब्राजिल जैसे देशों में ये आखड़ा पचीस हजार के करीब है भारत में प्रती दस लाग लोगों में मृत्युदर 83 है जबकी अमेरिका, ब्राजिल, स्प्रेन, ब्रिटेन जैसे अनेक देशों में ये आखड़ा छेसों के पार है दुनिया के साधन संपन देशों की तुलना में भारत अपने जादा से जादा नागरिकों का जीवन बचाने में सफर हो रहा है आज हमारे देश में कोरोना मरीजों के लिए नब्बे लाग से जादा बेड़्स की सुविधा उपलब्द है बारा हजार कॉरंटाइन सेंटर्स है कोरोना टेस्टिंग की करीब दो हजार लैप्स काम कर रही है देश में टेस्ट की संख्या जल्द ही दस करोड के आंकड़े को पार कर जाएगी कोवीड महामारी के खिलाप लडाई में टेस्ट की बढ़ती संख्या हमारी एक बड़ी ताकत रही है सेवा परमो धर्म के मंत्र पे चलते हुए हमारे डॉक्टर हमारे नर्सीज हमारे हेल्थ वर्कर्स हमारे सुरक्षा कर्मी और भी सेवा के भाव से काम करने वाले के लोग इतनी बड़ी आबादी की निश्वार्त सेवा कर रहे हैं इन सभी प्रयासों के बीच ये समय लापरवा होने का नहीं है ये समय ये मान लेने का नहीं है कि कोरोना चला गया या फिर अब कोरोना से कोई खत्रा नहीं है हाल के दिनों में हम सबने बहुत सी तस्वीरे वीडियो देखे हैं जिन में साफ दिखता है कि कई लोगों ने अब सावधानी बरतना या तो बंद कर दिया है या बहुत दिला ही ले आए हैं ये बिल्कुल ठीक नहीं है अगर आप लापरवाई बरत रहे हैं बीना मास के बाहर निकल रहे हैं तो आप अपने आपको अपने परिवार को अपने परिवार के बच्चों को बुजूर्गों को उतने ही बड़े संकट में डाल रहे हैं आप ध्यान रखिए आज अमेरिका हो या फिर यूरोप के दूसरे देश इन देशों में कोरोना के मामले कम हो रहे थे लेकिन अचानक से फिर से बढ़ने लगे हैं और चिंता जनक वृद्धी हो रही हैं साथियों संत कभिर्दास जी ने कहा है पकी खेती देखी के गरब किया किसान अजहू जोला बहुत है गर आवे तब जान अर्था कई बार हम पकी हुई फसल देखकर ही अती आत्मिस्वास से भर जाते हैं कि अब तो काम हो गया लेकिन जब तक फसल घर न आ जाएं तब तक काम पूरा नहीं मानना चाहिए यही कभिर्दास जी कहके गए हैं यानि जब तक सफलता पूरी न मिल जाएं लापरवाई नहीं करनी चाहिए साथियों जब तक इस महामारी की वैक्सिन नहीं आ जाती हमें कोरोना से अपनी लड़ाई को रत्ती भर भी कमजोर नहीं पढ़ने देना है बरसों बात हम ऐसा होता देख रहे हैं कि मानवता को बचाने के लिए युद्ध स्तर पर पूरी दुनिया में काम हो रहा है अनेक देश इसके लिए काम कर रहे हैं हमारे देश के वैज्ञानिक भी वैक्सिन के लिए जी जान से जुटे हैं भारत में अभी कोरोना की कई वैक्सिन पर काम चल रहा है इन में कुछ एडवांस टेज पर हैं आसासपस्तिती दिखती हैं साथियों कोरोना की वैक्सिन जब भी आएगी वो जल्द से जल्द प्रतेग भारतियत तक कैसे पहुँचे इसके लिए भी सरकार की तयारी जारी है एक एक नागरी तक वैक्सिन पहुँचे इसके लिए तेजी से काम हो रहा है साथियों राम चरीत मानस में बहुत ही सिख्षा प्रत बाते हैं सिख्णे जैसे बाते हैं लेकिन साथ साथ अनेक प्रकार की चेतावनिया भी है जैसे राम चरीत मानस में बहुत बड़ी बात कही गई है रिपू रूज पावक पाप रिपू, रूज, पावक पाप, प्रभू, अही गनिय न छोट करी अर्थात आग, शत्रू, पाप यानि की गलती और बिमारी इने कभी छोटा नहीं समझना चाहिए जब तक इनका पूरा इलाज न हो जाएं, इने हलके में नहीं लेना चाहिए इसलिए याद रखिए, जब तक दबाई नहीं, तब तक ढिलाई नहीं त्योहारों का समय हमारे जीवन में खुश्यों का समय है, उल्लास का समय है एक कठीन समय से निकल कर हम आगे बढ़ रहे हैं थोड़ी सी लापरवाई हमारी गती को रोक सकती है हमारी खुश्यों को दुमिल कर सकती है जीवन की जिम्मेदारियों को निभाना और सतरक्ता ये दोनों साथ साच चनेंगे तबी जीवन में खुशियां बनी रहेगी दो गज की दुरी समय समय पर साबुन से हाथ धुलना और मास्क लगाना इसका ध्यान रखिये और मैं आप सबसे करवद्ध प्राथना करता हूँ आपको मैं सुरक्षित देखना चाहता हूँ आपके परिवार को सुखी देना चाहता हूँ यह त्योवार आपके जीवन में उत्सा और उमंग भरे ऐसा बातावरन चाहता हूँ और इसलिए मैं बार बार हर देश वासी से आगरे करता हूँ मैं आज अपने मीडिया के साथियों से भी सोशल मीडिया में जो सक्रिये हैं उन लोगों से भी बड़े आगरे से कहना चाहता हूँ कि आप जागरुकता लाने के लिए इन नियमों का पालन करने के लिए जितना जन जागरान अभियान करेंगे यह आपकी तरफ से देश की बहुत बड़ी सेवा होगी आप जुरूर हमें साथ दीजिए देश के कोटी कटी जनों को साथ दीजिए मेरे पैरे देशवाशियों स्वस्त रहिए तेज गती से आगे बढ़िए और हम सम मिलकर के देश कोगी आगे बढ़ाएं इनी सुबकामनाओं के साथ नवरात्र, दशरा, इद, दिपावली, छटपुजा, गुरु नानक जैन की समेथ सभी त्योहारों की सभी देशवाशियों को एक बार फिर से बहुत-बहुत बधाई देता हूँ धन्यवाद